हाय एवरीवन, आदाब, अस्सलाम वालेकुम। आज हम अंकुरित चना और मटर करने का तरीका बताएँगे और फिर हम उससे ये सलाद बनाना बनाना बताएँगे। आप देख सकते हैं ये अंकुरित मटर और चना का सलाद हमारा कितना टेस्टी बनके तैयार हुआ है और ये खाने में हेल्दी भी है। हमने यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने किस तरह से अंकुरित किया है मटर और ये चना को। इसे अंकुरित करना बहुत ही आसान है, तो आइए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। चना और मटर का सलाद बनाने के लिए मैंने यहाँ पर मटर और चना लिया है। इसे हमें अंकुरित करके ही सलाद बनाना है। तो हमने मटर और चना को रात भर के लिए भिगो के पानी में छोड़ दिया था फूलने के लिए। मटर और ये चना हमारा अच्छा से फूला हुआ है, तो हम इसे पहले अंकुरित कर लेंगे। इसका हम तरीका बताते हैं कि हमें किस तरह से चना और मटर को अंकुरित करना है। मैंने यहाँ पर एक प्लेट लिया है। प्लेट के ऊपर हम ये कॉटन का कपड़ा बिछा देंगे, रख देंगे। उसके बाद हम इसमें ये मटर को डाल देंगे। इसे अंकुरित करना बहुत ही आसान है और ये गर्मियों के दिन, दिनों में बहुत ही जल्दी अंकुरित हो जाता है। फिर हम इस तरह से इसे चारों तरफ से इसे ऐसे बंद कर देंगे और फिर हम इसे इसी तरह से ये बॉल में रख देंगे। अब हम फिर से यहाँ पर एक कॉटन का कपड़ा प्लेट के ऊपर फिर रखेंगे और हम ये चना को फिर कपड़ा के ऊपर डालेंगे। और फिर हम इसे भी चारों तरफ से इस तरह से मोड़ लेंगे और इसे भी हम ये बॉल के ऊपर रख देंगे और इसी तरह से हम इसे कहीं पर रख देंगे और इसे अंकुरित होने के लिए छोड़ देंगे। हमें इसे कम से कम दो दिन के लिए इसी तरह से छोड़ देना है चना को। चना और मटर को मैंने अंकुरित करने के लिए रख दिया था और इसे हमने दो दिन के लिए छोड़ा था। दो दिन हमारा हो चुका है। आप देख सकते हैं चना हमारा किस तरह से अंकुरित हुआ है, ये कितना अच्छा हुआ है, आप देख सकते हैं।
बीच बीच में इसे चेक भी करना है। अब हम मटर को देख लेते हैं। आप देख सकते हैं मटर भी हमारा कितना अच्छा अंकुरित हुआ है। हमें इसे बीच में इसलिए चेक करना है, जब हम इस तरह से कपड़ा में इस तरह से लपेट के रखते हैं तो ये कपड़ा हमारा सूख जाता है। तो हमें बीच में इस कपड़ा को पूरा इसी तरह से फिर से भिगो देना है। भिगो के उसके बाद हमें बॉल में फिर रख देना है। अगर ये कपड़ा पूरी तरह से सूख जाए तब। अब हम ये मटर और ये चना का सलाद बनाएँगे। सलाद बनाने से पहले हम इसका मसाला तैयार करेंगे जो हमें सलाद में डालनी है। मसालों में मैंने यहाँ पर लिया है एक चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच साबुत जीरा और पाँच से छह सूखी लाल मिर्च। तो हम इसे दो मिनट के लिए भून लेंगे। इसके, उसके बाद हम इसे पीसेंगे। मैंने सलाद का मसाला पीस लिया है। अब हम सलाद बनाना शुरू करते हैं। चलिए, मैंने यहाँ पर एक बॉल लिया है। बॉल में हम ये अंकुरित मटर को डाल देंगे। हमने मटर को एक बार धो लिया है अच्छा से। हम इसे आधा ही डालेंगे, आधा हम इसे फ्रिज में रख देंगे। अगले बार हम इससे फिर से सलाद बनाएँगे। चना को भी हम आधा ही डालेंगे। चना को भी मैंने धो लिया है और इसे भी हम रख देंगे। जितना हमें जरूरत है उतना ही मैंने चना और मटर को लिया है। बाकी के हम चना और ये मटर को रख देंगे, बाद में यूज़ करेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे एक बड़ा टमाटर बारीक कटा हुआ, एक बड़ा प्याज बारीक कटा हुआ, एक बड़ा गाजर कद्दूकस किया हुआ, एक मीडियम साइज़ का खीरा कद्दूकस किया हुआ, बारीक कटी हुई तीन हरी मिर्च, थोड़ा सा हरा धनिया, दो मीडियम साइज़ का उबला हुआ आलू इस तरह से बारीक कटा हुआ, आधी छोटी चम्मच सेंधा नमक, फिर हम ये सलाद का मसाला डाल देंगे जो अभी हमने इसे पीसा था। फिर हम इसमें तीन चम्मच के करीब इमली का गूदा डाल देंगे। ये फूला हुआ इमली का गूदा है। फिर हम इसमें स्वाद अनुसार ये सादा नमक डालेंगे और फिर हम इन सभी चीज़ों को अच्छा से मिलाएँगे। मैंने सभी चीज़ों को अच्छा से मिला लिया है। अब ये चना का सलाद हमारा बनके तैयार है। हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। मैंने सलाद को प्लेट में निकाल लिया है। अब हम गार्निश के लिए इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और ये सलाद का ये मसाला ऊपर से थोड़ा सा डाल देंगे। अब ये सलाद हमारा खाने के लिए तैयार है। अगर आपको हमारी ये सलाद की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you. अल्लाह हाफिज़।